नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर chandraprakashverma आप सभी का 27 Nakshatram में स्वागत करता हूं। मैं आपके लिए तरह-तरह के jyotish पर आधारित वीडियोस लेकर आता रहता हूं, बहुत ही ज्ञानवर्धक और आपके लिए लाभप्रद। उसी के श्रृंखला में आज dhanwan banne ke 10 योगों की बात हम यहाँ पर करने वाले हैं। कोई भी व्यक्ति जिसे jyotish का ज्ञान नहीं भी है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है, वह इन सूत्रों को अपनी जन्मपत्रिका में या किसी अन्य व्यक्ति की जन्म कुंडली में लगाकर देख सकता है कि क्या वह व्यक्ति धनवान बन सकता है या नहीं। तो आइए इस क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। उससे पहले बता देना चाहूँगा कि आज की इस भागदौड़ की ज़िंदगी में धन का बहुत ही महत्व है और आज से ही नहीं, हमेशा से ही, सुबह से लेकर शाम तक हर व्यक्ति धन के पीछे ही भागता है। धन से ही हर प्रकार की सुख सुविधाएं अर्जित की जा सकती हैं, अपने जीवन की ज़रूरतों को पूरा किया जा सकता है। तो धन बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो क्यों ना हम कुंडली में इसकी स्थिति को देखें। तो इसीलिए आज का यह वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए अब देखते हैं dhanwan banne ke ऐसे 10 महत्वपूर्ण योगों को यहाँ पर हम देखेंगे। वैसे योग तो बहुत से होते हैं, लेकिन उन्हीं में से ये 10 चुनकर आपके लिए लाया हूँ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ कुंडली से संबंधित, फिर हम योगों पर आते हैं। तो देखिए, किसी भी जन्मपत्रिका में जो यह पहला होता है, ये प्रथम भाव, यह लग्न कहलाता है। ये जो दूसरा भाव होता है यह धन भाव है। तीसरा पराक्रम भाव है, चौथा सुख भाव, पांचवा संतान का भाव है, लव रिलेशन का भाव भी होता है। छठवां भाव रोग, ऋण और शत्रु का है। सातवां भाव यह पार्टनर का है। फिर वह पार्टनरशिप किसी भी प्रकार की हो, चाहे किसी बिजनेस में पार्टनरशिप की बात करें या जीवन साथी के साथ पार्टनरशिप की बात करें। यह अष्टम भाव है, यह आठवां भाव है और यह आयु का भाव होता है। यहाँ से गुप्त चीज़ों को भी देखते हैं, रहस्यों का भाव है यह। फिर नवम भाव, यह धन भाव कहलाता है, धर्म का भी भाव है, पिता से संबंधों को भी देखते हैं इससे। यह दसम भाव है, यह कर्म भाव है, प्रोफेशन का भाव है, करियर से संबंधित चीज़ों को यहाँ पे देखते हैं। यह है एकादश भाव, जो कि लाभ भाव है, इनकम का घर है, यह आय के स्रोत यहाँ से हम देखते हैं। फिर ये द्वादश भाव है, अर्थात बारहवां घर, इससे हम व्यय को देखते हैं, खर्च को देखते हैं, हॉस्पिटल के खर्चे इत्यादि, या विदेश यात्रा को भी हम यहाँ से देखते हैं। इसके बाद केंद्र की बात कर लेते हैं। पहला भाव, चौथा भाव, सातवां भाव और दसवां भाव, ये केंद्र कहलाते हैं। इसी प्रकार पहला भाव, पांचवा भाव और नौवां भाव, ये त्रिकोण कहलाते हैं। वास्तव में इसे धर्म त्रिकोण कहते हैं। ऐसे त्रिकोण चार प्रकार के होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष त्रिकोण। लेकिन जहां भी त्रिकोण की चर्चा हो रही हो, आप समझें कि सामान्यतः ये धर्म त्रिकोण यानी कि पहले, पांचवें और नौवें भाव की बात हो रही है। जो पहला भाव है वह आप देखिए, यह केंद्र में भी आता है और त्रिकोण में भी आता है। तो यह कुंडली से संबंधित एक सामान्य जानकारी हमने यहाँ पर अभी साझा की आप लोगों के साथ। अब हम सीधे चलते हैं आज के टॉपिक पर कि dhanwan banne ke वे दस योग या दस सूत्र कौन से हैं, कौन सी ऐसी ग्रह स्थितियां हैं जब व्यक्ति धनवान बन सकता है। तो सबसे पहले हम तीन ऐसे सूत्रों की बात करेंगे जो विशेष तौर से एक विशेष लग्न पर आधारित है। जैसे कर्क लग्न की हम बात करते हैं, यह सूत्र सिर्फ कर्क लग्न वालों के लिए है। कर्क लग्न यानी कि चार नंबर की राशि यदि लग्न में हो, यानी प्रथम भाव में हो, और जो दूसरा भाव है यानी यहाँ पर पाँच नंबर होगा, तीसरे भाव में छः नंबर होगा, इस प्रकार से बारह राशियां होंगी। तो जो कि कर्क लग्न की जन्मपत्रिका में सेकंड हाउस में सूर्य हो, यानी कि द्वितीय भाव में सूर्य हो, अपनी ही राशि में हो, और तीसरे भाव में शुक्र हो, तीसरे भाव में शुक्र हो, और लग्न में ही चंद्रमा अपनी राशि में विराजमान हो जाए। पुनः कहना चाहूंगा, कर्क लग्न की जन्मपत्रिका में चंद्रमा लग्न में ही विराजमान हो, द्वितीय भाव में सूर्य विराजमान हो जाए यानी अपनी ही राशि सिंह राशि में विराजमान हो जाए, और तृतीय भाव जो कि पराक्रम भाव है वहां पर कन्या राशि रहेगी, वहां पर शुक्र बैठ जाएं, तब यह धनवान बनने का योग होता है। अब यहाँ देखिए, शुक्र छह नंबर की राशि यानी कन्या राशि में नीच के होते हैं, परंतु यहाँ पर धन प्रदायक बनते हैं। तो इसलिए यहाँ पर संदेह नहीं करना है कि शुक्र तो नीच राशि के हैं, कैसे होगा। यह जो योग है यह धन प्रदायक योग होता है। ऐसा व्यक्ति धनवान होता ही होता है जो कर्क लग्न में जन्म लिया हो, चंद्रमा कर्क लग्न में ही हो, द्वितीय भाव में सिंह राशि में सूर्य अपनी राशि में हो, और तृतीय भाव में यानी कि कन्या राशि में शुक्र विराजमान हो, तो व्यक्ति धनवान होता है। अब हम चलते हैं अगले सूत्र की बात कर लेते हैं। dhanwan banne का अगला सूत्र कौन सा है वो देख लेते हैं। तो हम बात कर लेते हैं धनु लग्न की। धनु लग्न की जन्मपत्रिका है तो नौ नंबर राशि लग्न में हो जाएगी। तो इस प्रकार आगे दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक आठ, यह धनु लग्न की जन्मपत्रिका बन गई। धनु लग्न की जन्मपत्रिका यानी कि नौ नंबर राशि लग्न में। तो धनु लग्न की जन्मपत्रिका में शनि अपनी उच्च राशि के हों, यानी शनि एकादश भाव में विराजमान हो। एकादश भाव में सात नंबर राशि है, सात नंबर राशि यानी तुला राशि जहां शनि उच्च के होते हैं। तो धनु लग्न की जन्मपत्रिका में शनि एकादश भाव में हो अपनी उच्च राशि में, और पांचवें भाव में देखिए एक नंबर की राशि आती है, पांचवें भाव में एक नंबर यानी मेष राशि, यहाँ पर मंगल अपनी ही राशि में विराजमान हो जाएं। पुनः कहना चाहूंगा, धनु लग्न की जन्मपत्रिका में एकादश भाव में शनि बैठ जाएं, उच्च राशि के हो जाएंगे वे, और पंचम भाव में मंगल बैठ जाएं, ये अपनी स्वराशि के हो जाएंगे। यह भी धन प्रदायक योग बनता है, ऐसा व्यक्ति भी धनवान होता है। अब हम अगले योग की बात कर लेते हैं। हमने अभी दो योगों की बात की, एक कर्क लग्न के लोगों के लिए, एक धनु लग्न के लोग के लिए। अब हम बात कर लेते हैं एक अन्य योग की। बात करते हैं हम मकर लग्न के लोगों में धनवान बनने का एक योग देख लेते हैं। दस नंबर राशि यानी कि मकर राशि यदि लग्न में हो तो ग्यारह नंबर राशि द्वितीय भाव में होगी, जो कि कुंभ राशि है। दोनों शनि की राशियां हैं। तो मकर लग्न की जन्मपत्रिका में शनि द्वितीय भाव यानी कि धन भाव में अपनी ही राशि में विराजमान हो जाएं तो यह धनवान योग होता है। पुनः कहना चाहूँगा, मकर लग्न की जन्मपत्रिका हो अर्थात प्रथम भाव में दस नंबर हो तो द्वितीय भाव में ग्यारह नंबर राशि हुई जो कि धन भाव है, उसमें ग्यारह नंबर राशि कुंभ राशि है, जिसके स्वामी होते हैं शनि। शनि अपनी ही राशि द्वितीय भाव में विराजमान हो जाए तब यह धन योग बनता है। तो इस तरह से हमने अभी तीन योगों की चर्चा की अलग-अलग लग्नों के व्यक्तियों के लिए। अब किसी भी लग्न के व्यक्ति के लिए हम dhanwan banne ke yog की बात कर लेते हैं, सात ऐसे योगों को देख लेते हैं। अब देखिए, ये जो कि प्रथम भाव है यह होता है लग्न, ये जो द्वितीय भाव है ये होता है धन भाव। तो लग्न भाव के स्वामी यानी कि लग्नेश द्वितीय भाव में चले जाएं और द्वितीय भाव के स्वामी लग्न में विराजमान हो जाएं, अर्थात धन भाव और द्वितीय भाव के स्वामी आपस में राशि परिवर्तन कर लें, आपस में राशि परिवर्तन कर लें धन भाव के स्वामी और लग्न के स्वामी, तब यह धनवान योग का निर्माण करते हैं। लग्न व्यक्ति स्वयं होता है और ये द्वितीय भाव धन भाव होता है, तो यानी व्यक्ति अपने परिश्रम से धन अर्जित करता ही करता है यदि इनके स्वामियों के बीच में आपस में राशि परिवर्तन हो रहा हो। अब हम अगले सूत्र को देख लेते हैं। अगला सूत्र क्या है?
जी, अगला सूत्र है धनवान बनने का, या अगला योग है धनवान बनने का, कि यदि धनेश और लाभेश आपस में राशि परिवर्तन कर लें, धनेश यानी कि धन भाव के स्वामी और लाभेश यानी लाभ भाव या एकादश भाव के स्वामी, ये आपस में राशि परिवर्तन कर लें, मतलब धन भाव के स्वामी लाभ भाव में यानी कि एकादश भाव में और एकादश भाव के स्वामी धन भाव में चले जाएं और इस प्रकार ये राशि परिवर्तन कर लें, तब भी धन योग बनाते हैं। एक प्रकार और है लाभेश और धनेश का, वह क्या है वह भी देख लेते हैं। धनवान बनने के लिए एक योग कुछ इस प्रकार से है कि धन भाव के स्वामी, जी, धनवान बनने के एक अन्य योग कि धन भाव के स्वामी और लाभ भाव के स्वामी ये केंद्र में कहीं भी साथ में युति बनाकर बैठ जाएं, यानी कि धन भाव के स्वामी और लाभ भाव के स्वामी चाहे प्रथम भाव में हो या चतुर्थ में हो या सप्तम में हो या दसम में हो, यह स्थिति बन रही हो कि धन भाव के स्वामी और लाभ भाव के स्वामी ये चाहे केंद्र में कहीं पर भी हो, प्रथम भाव या फिर चतुर्थ या फिर सप्तम या फिर दसम भाव, साथ में युति बनाकर बैठ जाएं तो भी धनवान योग का निर्माण करते हैं। आइए चलते हैं हम अगले योग की तरफ कि कौन सा दूस-, अन्य योग कौन सा है जिससे व्यक्ति धनवान होगा, यह हम देख सकते हैं। अब देखिए, चंद्र लग्न से द्वितीय स्थान का स्वामी उच्च या स्वग्रही हो तो भी धनवान व्यक्ति बनता ही बनता है। चंद्र लग्न मतलब चंद्रमा जहां भी विराजमान हो। उदाहरण के लिए चंद्रमा यहां पर बैठे, चंद्रमा जहां बैठेंगे वह चंद्र लग्न कहलाएगा। तो चंद्रमा हमने मान लिया कि चतुर्थ भाव में बैठे हुए हैं। अब इससे द्वितीय स्थान का स्वामी, इससे द्वितीय स्थान मतलब हम इस भाव की बात कर रहे हैं, ये हुआ चंद्रमा से द्वितीय भाव। चंद्रमा से द्वितीय भाव का स्वामी या द्वितीय स्थान का स्वामी उच्च या स्वग्रही हो, तो अब मान लीजिए कि यहाँ पर चंद्रमा चार नंबर की राशि में बैठे थे, तो यहाँ पर अगला भाव में पांच नंबर की राशि आएगी जो कि सिंह राशि है, जिसके स्वामी हुए सूर्य। तो योग क्या कहता है, हमारा सूत्र क्या कहता है कि चंद्रमा जहां भी बैठे हों, अर्थात चंद्र लग्न से द्वितीय भाव में जो राशि हो उसका स्वामी यानी सिंह राशि का स्वामी सूर्य हुआ, वह उच्च राशि का हो या अपनी राशि का हो, यानी कि या तो यहाँ पर सूर्य विराजमान हो जाए या फिर सूर्य अपनी उच्च राशि में हो। तो अब देखिए यहाँ पर पाँच है तो छः हो जाएगा, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन, इस प्रकार कुंडली बन जाएगी। तो चंद्र लग्न से द्वितीय भाव में पाँच नंबर राशि है, या तो सूर्य यहाँ पर बैठ जाए यानी कि सिंह राशि के स्वामी सूर्य अपनी ही राशि में बैठ जाएं, या सूर्य अपनी उच्च राशि में हो जाए, सूर्य एक नंबर की राशि में उच्च के होते हैं तो एक नंबर में बैठ जाएं। इस स्थिति में भी व्यक्ति धनवान अपने जीवन में होता ही होता है। किसी की जन्मपत्रिका में इस प्रकार दिख रहा है कि चंद्रमा जहाँ बैठे हैं वहाँ से द्वितीय भाव में जो राशि है उसका स्वामी अपनी ही राशि में हो या फिर अपनी उच्च राशि में हो तो धनवान व्यक्ति बनता ही बनता है। आइए अब हम अगले योग की बात कर लेते हैं कि कौन सा ऐसा दूसरा योग है जिससे व्यक्ति धनवान होता है अपने जीवन काल में। ऐसे तो देखिए चंद्रमा और राहु ये आपस में कहीं भी बैठे हों तो ये ग्रहण योग का निर्माण करते हैं, अच्छा नहीं माना जाता, ऐसे व्यक्तियों का मन बहुत परेशान रहता है। परंतु एक स्थिति ऐसी है जहां पर ये अत्यधिक संपत्ति का योग बनाते हैं। जी हाँ, द्वितीय भाव यह धन भाव हुआ, एकादश भाव लाभ भाव हुआ या फिर आय भाव हुआ, इनकम का घर हुआ। तो द्वितीय भाव में चंद्रमा और राहु युति बनाकर बैठे हों या चंद्रमा और राहु लाभ भाव में युति बनाकर बैठे हों तो भी अत्यधिक संपत्ति व्यक्ति को दिलाते ही हैं। आइए हम अब अगले योग की चर्चा कर लेते हैं जो संपत्तिदायक योग होगा। यह होता है व्यक्ति का लग्न, यह होता है व्यक्ति का भाग्य भाव। अब लग्न के स्वामी अर्थात लग्नेश भाग्य भाव में हो यानी कि नवम भाव में हो तब व्यक्ति को गुप्त धन दिलाते हैं। यदि लग्न के स्वामी भाग्य भाव में हो तब व्यक्ति को गुप्त धन दिलाते हैं। एक दूसरी भी स्थिति होती है कि धन भाव, धन भाव के स्वामी यानी द्वितीय भाव के स्वामी यदि अष्टम भाव में चले जाएं तब भी ये गुप्त धन दिलाते हैं, क्योंकि अष्टम भाव रहस्यों का भाव है, गुप्त भाव है। ये दो स्थितियां हैं जो व्यक्ति को गुप्त धन या गड़ा धन दिलाती हैं। आइए बात कर लेते हैं एक अन्य योग की, जो यदि आपकी जन्मपत्रिका में बन रहा है तो आपको अपने जीवन काल में बहुत सारा धन मिल सकता है। कोई भी जन्मपत्रिका हो, कोई भी जन्मपत्रिका हो, यदि शुक्र उच्च राशि के हों, कहीं पर भी किसी भी भाव में, तो ऐसा व्यक्ति बहुत राजशाही लाइफ जीता है, लग्जेरियस लाइफ जीता है। अब शुक्र उच्च के कब होते हैं? शुक्र ग्रह उच्च के कब होते हैं? शुक्र ग्रह उच्च के होते हैं बारह नंबर की राशि, बारह नंबर की राशि यानी कि मीन राशि में। तो जन्मपत्रिका में कहीं भी बारह नंबर लिखा हो और वहाँ पर शुक्र बैठ जाए, कहीं भी बारह नंबर लिखा हो वहाँ पर शुक्र बैठ जाएं, यानी शुक्र अपनी उच्च राशि के हो जाएं, तब ऐसा व्यक्ति बहुत ही लग्जेरियस लाइफ जीता है, धन धान्य की कोई कमी नहीं होती है। और यही योग यदि बारहवें घर में बैठ जाए तो यह अत्यधिक प्रभावी हो जाता है। तो इस प्रकार से आज हमने यहाँ पर कई ऐसे योगों की चर्चा की जो व्यक्ति को धन धान्य से परिपूर्ण कर सकते हैं। एक अन्य योग की भी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जो व्यक्ति की जन्मपत्रिका में है तो भी व्यक्ति धनिक होता है, धन उसके जीवन काल में बहुत होता है। वह कौन सा योग है? देखिए, यह है पंचम भाव और यह है नवम भाव। नवम भाव भाग्य भाव भी होता है। अब पंचम भाव का स्वामी पंचम भाव में, यानी पंचम भाव का स्वामी पंचम भाव में और नवम भाव का स्वामी नवम भाव में विराजमान हो जाए तो भी व्यक्ति अपने जीवन काल में ढेर सारा धन कमाता है, धनवान होता है। कैसे, एक उदाहरण समझ लीजिए। मान लिया यहाँ पर एक नंबर लिखा हुआ है पंचम भाव में, तो यहाँ पर षष्ठ भाव में दो हो जाएगा, इधर तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, इस प्रकार से यह जन्मपत्रिका बनेगी। तो पंचम भाव में एक नंबर राशि है, यानी मंगल यहाँ पर विराजमान हो जाए, और नवम भाव में पाँच नंबर राशि है, तो यहाँ पर सूर्य, सूर्य सिंह राशि के स्वामी हैं, सूर्य विराजमान हो जाए। यानी पंचम भाव के स्वामी पंचम भाव में और नवम भाव के स्वामी नवम भाव में यदि बैठ जाते हैं तो भी व्यक्ति अपने जीवन काल में बहुत ढेर सारा धन कमाता है। तो इस तरह से हमने आज दस योगों की चर्चा की जो व्यक्ति को अपार संपत्ति का मालिक बना सकते हैं। वैसे तो बहुत से Dhan yog हैं, लेकिन उनकी चर्चा हम यहाँ पर नहीं करेंगे, उन्हीं में से चुन के यहाँ पर हमने दस योगों की बात की। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। जो लोग अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं, उनके जो भी प्रश्न हैं वो पूछना चाहते हैं, तो आप लोग हमारे ऑफिस के नंबर पर संपर्क करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। जो लोग jyotish में रुचि रखते हैं, jyotish सीखना चाहते हैं, वे हमारी website W W W dot twenty seven Nakshatram dot com पर जाकर कोर्सेज को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।